यह पार्ट देखने यह मडगाड है RX100 का कलर देख सेकते हैं डल हो चुक है इसको हम अगर इस भी देखना वास भी कर देंगे तब यह ऐसा इसका पॉलिस्टिंग आएगा नहीं देख सेकते कितना ज्यादा इसमें रस्टिंग आ चुका है रस्टिंग भी आ चुका है उसके इसका जो कलर है क्रोम पार्ट वह डाल हो चुका है तो जिस्ट मैंने ट्राइ किया था एक वार मतलब वीडियो नहीं से पहले तो जिस्ट एक मिनिट किया तीस सेगन केस को रिजल्ट है आप देख सेकते डिफरेंस इस तरीके साय है मैं वह कंप्रेश से दिखाऊंगा यह इसका भी शुरुआत है यह पूरा ऐसे ही हो जाए इसके डबल होगा करने के लिए सबसे पहले आपको एक एंगल रहने चाहिए अगर आप अच्छी से काम करना चाहते हो तो यह एंगल रहना ले लिजिए हाथ से भी होगा उतनी जादा अच्छे से नहीं होगा इस अब मुझे मिला नहीं इसी तरीके से इसको गयता है ग्रीन कंपाउंड को पॉलिष करने के लिए इसको गया रहता है इसके थूई हमको साइनिंग को बाकवस ला सकते हैं एक क्रोम पावडर आता है क्रोम पावडर मुझे मार्केट में मिला नहीं अभी के लिए तो हम यह पार्ट यूज करें पितंबरी कंपनी का यह आपको बहुत सिस्था मिल जाएगा देड़ सो ग्राम का पावच प्राइस है 45 रूपीज और इससे पीतल का पार्ट पॉलिष होता है बाट इसमें अभी लिखा है स्टील कापर ना और स्टील कापर ब्रास इस सब में यह उप टिप नावर वान अगर इस बेज जाधा है रस्टिंग है तो आपको हलका सा सेंड पर लेना है वह भी 600 नंबर का इसको हलका सा सेंड करना है तकि उपर में रस्टिंग वह जगा रहो बहुत चला है उसको आप पाने से कर दिजिए इसको पहले पोच लिजी में अच्छे से इसको पोचना पड़एगा क्या हाँ उसमें ब्सक्राइब निकल जई हुआ इसको पूर्ण आपको प्लाइक करना है कि अच्छे से इसको आप्लाइक करना अच्छे से मेरे इसिको पर जाता करना है कि इसी के ऊपर पॉलिसिंग होगा उसके बाद हलका थालका पाने का उपयर करना है उसके बाद हम मेन प्रोसेस स्टार्ट करते है पॉलिसिंग करते है आप देखना डीफरेंस करते हैं यह पॉलिसिंग में आपको साथ डिखा रहा हूं तो लाइब में आपको डिफरेंस दिखा रहा हो देख सेकते कितना बढ़ी आतरी से पॉलिसिंग हो रहे है और इसमें हीटिंग ज्यादा होता है तो आप एक काम करें मतलब तीस फ्रेकंड करने के पासे आप पानी का उप्पेउग करें कि अगरें सी दा रेजाल्स यह पुर्णा वाला था और आमने पॉलिसिंग करें एक थोड़ा गरम है इसको फानी भी नहीं इतना हो जोड़ा फ्रण नहीं गरम है यह वाला पाट अभी इसको पर जब यह प्लीन हो जाएगा ना शूप जाएगा ठंडी हो जाएगा उसके हैं से थोड़ा थोड़ा करना है तो इसका पॉलीसिंग जो है ना वह मेंट्रियन रहेगा और भी साइन आज है आज आट को पार जो देख सकते हैं वाइट कलर का मिलता है बाड़ी यह पितंबरी पाड़र यह आई तिंक और यह आपका पिंग कलर का है इसको अपलाएगा पूरा डल है यह तो हमने पॉलिस कर दिया कि यह देखा है इसको पर पीतम पर पावडर पावडर उसको अप्लाए करेंगे आप देखने यह फिर भी छूटन लेंगा और इसके जो पॉलिसिंग नहीं लगा है इसको पर देखते हैं यह देखो हाट से हाथ से उतर रहे है जो उपर का डश्ट है वह हमारे हाथ में आ गया अगया तो इसा तो क्लीन नहीं करेंगा पट पहले जो था यह वाला पार्ट इससे देखो यह हमने सिर्फ पावडर किया काफी बेटर पार्परमेश करें इससे बढ़िया है मैं बोलूं हो गया और चाहो तो इसको पर आप डबल पॉलिस कर सकते हैं इसको ले लिया है अभी पावडर पावडर हो चुक है अभी इसको पर हम पॉलिसिंग करेंगे देखते है अब करेंगे तो इसको मैं पॉलिस कर लाता हूं इस पिदम बड़े पावडर से उसको वाद मैं आपको फायल लोग दिखा तो सी दा डिफेरेंस दिश्चाइब देख सकते हैं पूरा ही चमक चुगा है काफिस मूध भी वह चुगा है और यह हमारा ओल्ड वन यह और यह ह हने इस टैंक में थोड़ा सा पॉलिशिंग किया था यह तो पूरा ब्रैन्ड नहीं हो जुगा है जिस में में पिदम बरी पावडर का पॉलिशिंग किया था हलका पूरा पॉलिस हो गया है तो तो अगर आप कुछ भी नहीं है तब भी हो प्रिटमर जो पावडर आता है तो स्टील के दूपकान में मिल जाता है उसको भी आप अच्छे से मतलब घिसेंगे ना क्लीन करके तब भी ग्लेजिंग आता है तो आपके वीडियो चोड़ा से लगा आप अपने घर में अगर आपके बास ओल्ड वाइक है क्रोम बाला पार्ट जाता है तो आप इसमें ट्राइगार सकते हैं तो आप इसमें प्राइगार सकते हैं जाए बंद मतरम भारत मातेगी जाए